मैं बीसीसीआई लीडरशिप का धन्यवाद देना चाहूँगा और उनको बधाई और शुभकामनाएँ भी देना चाहूँगा कि पिछले कुछ सालों में क्रिकेट के अंदर जो अभूतपूर्व विकास हुआ है, वो ऐतिहासिक है। और ख़ास तौर से राजस्थान के अंदर परिस्थिति देखते हुए बीसीसीआई चाहती थी कि हर हाल में ipl हो और बीसीसीआई ने उसकी जिम्मेदारी राजस्थान सरकार को दी है। राजस्थान रॉयल्स के साथ राजस्थान का स्पोर्ट्स काउंसिल ने लगातार बातचीत करी है और राजस्थान रॉयल्स से भी अगर आप बात करेंगे तो वो कह रहे हैं कि आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने बताया कि इतना बढ़िया समर्थन उन्हें आज तक नहीं मिला, इतनी स्मूथ तैयारी उन्हें आज तक नहीं मिली। भजन लाल जी की सरकार का ये संकल्प है कि राजस्थान के अंदर हर खेल को बढ़ावा मिले, खिलाड़ियों को भी आगे बढ़ने का मौका मिले और दर्शकों को भी इस खेल का पूरा मनोरंजन का मौका मिले, अवसर मिले। उसके लिए ipl के अंदर हम राजस्थान सरकार की तरफ से या राजस्थान स्पोर्ट्स काउंसिल की तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ेंगे। जैसा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको ये भी बतलाया कि अभी से पहले 17 बार ये खेल हो चुके हैं, ipl हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी जो पब्लिक प्रॉपर्टी एसएमएस स्टेडियम का जो ये यूज़ करते थे और जो अन्य सुविधाएँ राजस्थान की सरकार प्रोवाइड कराती है, उसके बदले में राजस्थान के खेलों को तकरीबन कुछ नहीं मिलता था। इस बार मुझे इस बात की खुशी है कि 400 से 500 परसेंट ज़्यादा इस बार पैसा सीधे-सीधे ipl के 5 खेलों के कंडक्ट के लिए राजस्थान के स्पोर्ट्स काउंसिल को मिलेगा। तकरीबन 5 करोड़ रुपए मिल रहे हैं। उसके साथ-साथ आपको एक इशारा भी करा कि एक एमओयू राजस्थान रॉयल्स के साथ होना है, जिसके अंदर अगले 3 साल वो राजस्थान के खेलों को किस तरह से समर्थन देंगे उसका ब्यौरा आपके पास जल्द ही होगा। और ये बहुत बड़ा एक कदम होगा, बहुत बड़े विजन के साथ ये काम हो रहा है। भजन लाल जी की सरकार राजस्थान के अंदर खेलों को बड़े विजन से तैयारी के, के लिए काम कर रही है, जिसके अंदर राजस्थान की सरकार, पीएसयूज, कॉरपोरेट्स का पैसा और जैसे राजस्थान रॉयल्स का और केंद्रीय सरकार का जो पैसा है उसको सब शामिल करके अगले 5 साल में अभूतपूर्व काम होगा खेलों के लिए, वो सब आप देखेंगे। देखिए, अभी बीसीसीआई ने एक 3 पार्टी एग्रीमेंट के तहत राजस्थान रॉयल्स, राजस्थान का स्पोर्ट्स काउंसिल और बीसीसीआई, ये 3 ही पार्टीज हैं जो इसमें शामिल हैं।